तो भाई लोग यार कैसे हो तो स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में और दोस्तों ये वीडियो मेरे उन भाईयों के लिए होने वाली है चुकि बहुत ही ज़ादा है बजट में होते है एक PC को बिल्ड करने के लिए उनके पास सिर्फ 20,000 रुपीज है कि वो एक ऐसा डीसेंट से गेमिंग PC बिल्ड कर ले जिसमें वो एक अच्छी खासी गेमिंग कर पाए अच्छे खासे फ्रेम्स को अचीव करते हुए और उनकी जो गेमिंग एक्सपिरेंस है वो काफी ज़ादा अच्छा हो और आपको इत लो टू मीडियम सेटिंग के ओपर 1080P पर तो आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना तो चले इस वीडियो को शुरू करते हैं इस वीडियो में आप लोगों को दो PC बिल्ड बताने वाला हूं जो हमारा पहला PC बिल्ड है वो होने वाला एक APU वाला बिल्ड और जो हम dedicated GPU का use करेंगे तो dedicated GPU वाला जो मैं आप लोगो बिल्ड बता हूं वो ज्यादा बेटर होगा in comparison तो पहला वाला बिल्ड है तो वो आपके उपर depend करते हैं कि आप लोगो को कौन सा PC बिल्ड करना है तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे सबसे पहले PC बिल्ड के बारे में इसम हमें देखने को मिल जाते है productivity वाला काम भी आप इसके थ्रू कर पाऊगे और games में आप low to medium settings के उपर gaming कर पाऊगे और दोस्तों अगर मैं इसके motherboard के बारे में बात करूँ तो हमने इसमें यूज़ करा है A320 वाला कोई सा भी motherboard यूज़ कर सकते हो किसी भी brand का लबख 3500 की देखने हों मिल जाती है अगर दोस्तों बात करें पावर सप्लाई के बारे में तो आप इसमें यूज़ करें सरकल की एक आती है 800 रुपीज की पावर सप्लाई जो कि आउती है 500 वाट की यह मत सोचना कि यार 800 रुपीज के तो बहुत ज्यादा बेकार सी पावर पावर सप्लाई अपने प्राइस के उपर और अच्छे खासे आपको बहुत ज्यादार पावर सप्लाई 800 रुपीज के उपर इसकी और जितनी मैं आप लोगो पार्ट बता रहा हूं इस पीसी बिल्ड के अंदर सभी की लिंक्स आपको मिल जाएंगी डिस्क्रिप्शन के तो आप जाके चेकाउट करना बिल्कुल मत बूलना दोस्तों जो हमारा पीसी बिल्ड है वो पूरा हो चुका है आप कोई सा भी एक कैबिनेट यूस कर लेना और दोस्तों हम बात करें अगर इसमें फ्रेम्स आपको इतने थोड़े जादा मज़े वाले नहीं मिल पाएंग और फोर थ्रेड्स वाला यह प्रोस्तर है फाइक थाज़न रुपीस या फिर फोर फाज़न एट रुपीस के आसपस आपको ओफलेंड मार्केट में देखने को मिल जाता है काफी जादा कमाल का प्रोस्तर है जिस प्राइस पॉइंट के उपर यह आता है अब दोस्तों बा 5 वाला यह ग्राफिक कारड है 256 का बिट का यह ग्राफिक कारण है और मतलब इतना ज्यादा कमाल का ग्राफिक कारड़ है न कि इसके उपर मैंने dedicated वीडियो भी बना दी आपको उपर आई बटन में वीडियो देखने हों मिल जाती है अगर आपको इस ग्राफिक कारड कंए पर वीडियो स्पेशली देख नहीं है तो आप इस वीडियो को जाके चेक आउट कर सकते हो मतलब जिस प्राइस पॉइंट यूपर यह आता है सिर्फ 3500 रुपे का यह ग्राफिक काड है एक कंडिशन है यह ग्राफिक काड आपको purchase करना हो अलीएक्सपरेस से बिल्कुल मत घबराना जाके यहर अराम से purchase करो कोई प्रोबल्म नहीं होती अलीएक्सपरेस से अगर आपको यह प्रोबलम आ रही है कि अलीएक्सपरेस से क्या पताँ परचेस करो और फिर वो घर पे ना है आपको मतला इस तरह के थोड़े इशूस लग रहे हैं तो बिल्कुल प्रॉब्लम मतलब है अराम से दिल खोल के आप परचेस करो AliExpress से डेफिनेटल आपको आपका प्रोड़क्ट इंडिया के अंदर देखने को मिल जाएगा जो की 1TB के 7200RPM की अब दोस्तों बात करते हैं इसे पावर सप्ला है सेम वही पावर सप्ला है और कोई सा भी आप एक मार्केट से केस परचेस कर लेना दोनों ही बिल्ड के लिए कोई सा भी आप 1000 रुपे के असपास का कोई भी एक केस ले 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 ना क्योंकि बजट में तो अब आर जी भी वोगेरा भी इतना मत देखना उसके अंदर अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर आपके पास फिर भी थोड़े पैसे हो मतलब 21-22 तक जा सकते हो तो एक SSD जरूर इंक्लूड कर लेना क्योंकि SSD एक मतलब मज़ा आ जाता है SSD डाल की किसी भी सिस्टम के अंदर बहुत ज्यादा फास्ट हो जाता है सिस्टम तो अब यह हमारी बिल्ड पूरी हो चुकिए वीडियो पसंद आते हैं तो और वीडियो जरूर लाइक करना है बहुत जादा मेनत लगती वीडियो को शूट करने में और चैनल को यार दोस्तों अभी भी सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो यार प्लीज कर लेना है तुमा